शुरू से ही मेरा मानना है कि अपनी अच्छी सेहत के जिम्मेदार हम लोग खुद हैं हमारा भी यही मानना है कि अगर आपका वजन ज्यादा है तो इसके जिम्मेदार आप खुद ही हैं लेकिन अच्छी बात यह है कि आज का वीडियो आप पूरा देख कर और इसके टिप्स अच्छी तरह से फॉलो करके आप भी आसानी से अपना वजन कम कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं एक चीज जो हम सब की लाइफ में कॉमन है मेरी आपकी सब की लाइफ में कॉमन है वह हमारा बिजी स्केडूल और इसी एक्स्क्यूस की वज़े से हम अपने फिजिकल और मेंटल हेल्थ को इग्नोर करते हैं तो यह नहीं है कि ँपिढ एक ज़ी है का बनी यह कर सकते हैं क्यूकि उककि उसके बाइफ में कर सकते हैं मैं मानता हूं कि 8 को आट व creation, आप जाए 17 को बहुता हो पर बारेअ गयुदे करिखे हो अपने निफ आप अपने लाइफ को वहा कि में प्रलाता है तो आप उसके टाइम मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं? तो यह है सबसे पहली और मोस्ट इंपोर्टेंट टिप के जब तक आप अपने हेल्थ, फिटनेस या वेट लॉस के लिए समय नहीं निकालोगे तो आपको रिजल्ट मिलेंगे कैसे? अगर आप अपने हेल्थ और वेट लॉस को अपने प्रियोर्टी लिस्ट में सबसे उपर रखोगे तो इसके लिए जरूरी समय भी आप आसानी से निकाल पाओगे अब आप सोच रहे होंगे कि कितना समय निकालना होगा और इस समय में हमें क्या करना होगा जो इनसान दिन के 24 गेंटों में से अपने शरीर को एक गेंटा ना दे सके उसे मर जाना चाहिए इस एक गेंटे में आप छाहे जो जो इन है इन फ़ॉर्ma उपके रिजक और जो आपको पसन जाहिए जिम चलेंगा एक गेंटे यार राणिंग कर लो साइक्लिंग कर लो योगा कर लो जुम्बा करलो CrossFit कर लो या something like As simple as walking कर लो कुछ भी करो याज लेकिन करो अगर कुछ नहीं करोगे तो मरोगे तो आप भी डेली एक घंटा निकालिये और इस एक घंटे में से अगर आप 40 मिनटस भी actively exercise कर लेते हैं तो आप weight loss के बहुत अच्छे results पा सकते हैं और weight loss के लिए सबसे अच्छा होता है strength training लेकिन अगर आप किसी कारण से strength training follow नहीं कर सकते हो या जिम में नहीं जा सकते हैं तो ज्यादा कुछ नहीं करना है बस चलना ही है यार जो आप वैसे भी घर पर होते हैं तो चलते ही हो बहार लिख लो चलो garden में जाओ मैं तो कहता हूँ कि एक goal बना लो कि 10,000 steps आप लोगों ने चलना दिन में एक दिन में 10,000 steps का goal पूरा करके आप जल्द ही weight loss के अच्छे results पा सकते हो और अपने आपको हमेशा fit रख सकते हो इस 10,000 steps के goal को track करने के लिए आपको लेना चाहिए Garmin का Vivo Fit 4 मैं खुद Garmin का Vivo Fit 2 यूज कर रहा हूँ बिना बैटरी बदले या चार्ज किये जिहां इसे रिचार्ज करने की ज़रूरत नहीं होती company claim करती है कि इसकी बैटरी एक साल से ज्यादा चलती है बट मुझे तो पूरे चार साल हो गये है बिना बैटरी बदले ये आपकी activity ही नहीं बलकि आपकी in activity भी track करता है और आपको alert करके walking के लिए motivate करता है इसलिए office में desk job करने वाले या वे सभी जिनका ज्यादा तर समय बैट कर उजरता है उन्हें ये fitness tracker जरूर यूज करना चाहिए इस fitness tracker का बहतर यूज करके ना केवल आप fit रहोगे बलकि कई lifestyle disease से बच भी पाऊगे आपकी आसानी के लिए इस fitness tracker का buying link में आपको description box में दे दूँगा जहां से आप इसकी बाकी सारी कूबियां भी जान पाएंगे और चाहें तो directly purchase भी कर पाएंगे कुछ दिनों में आप लोग को ऐसा खुदी feeling आईगी अच्छा लगेगा बट सबसे important है focus रहना और routine को बनाए रखना अगर आपने अपनी weight loss जरनी जस्टार्ट की है या करना चाहते हैं तो एक बात का ध्यान जरूर रखें कि आप इस process को 21 दिनों तक continue जरूर करें बस इसके बाद ये अपने आप आपकी एक अच्छी आदत बन जाएगी और आप आसानी से अपनी weight loss जरनी पूरी कर पाऊगे अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टन चीज जो है exercise के साथ उसके hand to hand जाता है वो सही diet maintain रखना अब को बदाओ unhealthy food discount से जो डिस्टाइक होना पर बहुत ही आसान है बट आपके अंदर ही self-control बनाए रखना वो सबसे important और बहुत मुश्किल भी है लेकिन बनाओ यार office की बाग दौड रहती है shooting रहती है हम लोग क्या करते हैं कि meal को है वो skip करते हैं खाने के वक्त मतलब लंच टाइम के वक्त लंच नहीं खाते फिर junk food order करते हैं हम लोग ये मंगालिया वो मंगालिया आप सामझ सकते हो चांपूर मतलब जो भार मिलता है मैं आज भी आपको बताओं फिल्म की shooting पर रोज जाता हूं लेकिन घर का खाना लेकर जाता हूं घर का डबबा लेकर जाता हूं कितना भी लोग कभी कभी हिरोईन बोलती है या कोई और बोलता है तु घर से डबबा लेकर आता है हाँ भाईया मैं घर से ही डबबा लेकर आता हूं घर की दाल, रोटी, सबजी और थोड़ा बहुत घी जो कई-कई लोगों को लगता है कि यार बड़ाई भाई कलस्ट्रॉल है नहीं भाई असली घी उसमें थोड़ा डालो और देखो वारे नियारे हो जाएंगे बड़िया हो जाएगा बोन्स के अंदर ताकत आती है तो आपने सुना की मील स्किप न करें होममेट फूट्स ही लें और घी को जरूर अपने डायेट में इंक्लूड करें लेकिन क्योंकि घी में ज्यादा कैलोरीज होती है इसलिए एक दिन में दो टेबल स्पून से ज्यादा घी न लें घी में होता है हेल्दी फैट्स जो आपके हार्मोनल बैलंस को सही बनाये रखने के लिए बेहद जरूरी होता है और सही हार्मोनल बैलंस रखकर ही आप आसानी से अपना वेट लॉस कर पाओगे जब मेरे पास इतने पैसे नहीं थे गर से मतलब नहीं लापाता था कभी-कभी कुछ तो मैं पता है क्या करता था छे केले खरीदेता था केले को छीलो उसके अंदर कोई गंदगी नहीं होती है आप उपर का हिस्सा काट के खालो अरे यार डिसिप्लिन मेंटेन रखना हमार कि रॉकेट साइन्स नहीं है दिन लंबा हो तो मैं आपको बता चुका हूँ कि इनिंग स्नाक्स क्या लेना है ताकि आपको जंक और ना करना पड़े ड्राइफूट्स है ड्राइफूट्स भी खा सकते हूँ आप मुट्टी भर ड्राइफूट्स अपनी जेब में रख ले और अनहल्दी जंक फूट के हाई कैलोरीज से भी बच पाते हैं और हाँ एक दिन में एक फिस्पुल यानि एक मुट्टी से ज्यादा पीनट्स या ड्राइफ फूट्स न ले ध्यान दें अपने ये ये जो खाते हैं आप ये जो हाथ पर ध्यान दीजिए जब ज़्यादा अगर आपके जगा इतनी हो तो इतना ही खाई आपकी जगा छोड़ दीजिए कोई ज़ूद नहीं है ग्रीडी बनने की जुरूद दीजिए इतनी जगा छोड़ दीजिए बस इतना ही खा लीजिए वजन कम करना है तो portion control तो करना ही होगा याने calorie deficit करनी होगी क्योंकि बिना कैलोरी डेफिसिट के दुनिया में कोई भी अपना वेट लॉस नहीं कर सकता और आसानी से कैलोरी डेफिसिट फॉलो करने के लिए आपको देखना चाहिए मेरा ये वीडियो और आराम करना भी बहुत जरूवी एक्सराइस की बात हो एक्सराइस की बात तो होगा लेए जरी कि आराम करना भी सबसे बढ़ी यह अराम भी होता है चार गंटे या पांच गंटे नए आपको आपके बॉड़ी सई फंक्शन करने के लिए आपको सबसे ज़्यादा जरूरी है आराम और वो है आठ गंटा आठ गंटे की नीद और अगर आठ गंटे की नीद आएगी आपका शरीर आपको बहुत साथ देगा चाहे वो कसरत में ह बहुत जरूरी मैं फिर से तोरा रहा हूं आठ गंटे की अच्छी नेंद लेकर ही आप आसानी से अपना वजन कम कर सकते हो ज्यादा जानकारी के लिए देखना चाहिए आपको मेरा ये वीडियो गंटो स्क्रीन के सामने ऐसे हम पढ़े रहते हैं चाहे वो काम के कारण हो या कोई एंटर्टेन्मेंट हो को पिचर देख रहे हूं इन सब के बीच सबसे जादा पता क्या बात सफर करती है हमारी है और दूसरी बात ऑफिस से घर पहुंचो तो अपने मोबाइल को दूर रखो जब मैं शूटिंग से लेके घर जा रहा होता हूं तो फोन पे अपने करता हूं तो स्क्रीन पर ज्यादा टाइम वेस्ट न करें उस टाइम का बहतर यूज करें एक लेटेस्ट सर्वे में यह पाया गया है कि 80% इंडियन सोने के पहले मोबाइल यूज करते हैं सोने से पहले लास्ट मैसेज या स्टेटस चेक करने में कोई बुराई नहीं है ब करती है जिसकी वजह से उसे यह लगता है कि अभी रात नहीं हुई और अभी मुझे नहीं सोना है इस वजह से आपको रात की नीम ठीक से नहीं मिल पाती इससे बचने के लिए आपको अपने मोबाइल का ब्लू लाइट फिल्टर आन रखना चाहिए या अगर आपके मोबा से श्यूटेबल एप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना चाहिए मैं एक कांच से सुनता हूं और दूसरे से निकाल देता हूं नेगेटिविटी की बात कर रहा हूं मैं ना बुरा सुनो ना बुरा सोचो मेंटल हेल्थ एक्दम फिट रहेगा से नो टू आते हैं उसमें एक लाइन सबसे कॉमन होती है कि मैं बहुत परेशान हूं यहां आपको एक बात समझनी होगी कि आप जितना परेशान रहोगे वेट लॉस करना उतना ही मुश्किल होगा, so just start the journey and enjoy the process तो भीज़ देर किस बात की है, health के goals को बनाओ and get moving, चोटे-चोटे चेंज़ लाएं अपने lifestyle में, अगर आपको motivation की जुरूत है तो Subscribe कीजिए Weight Loss TV और देखें इसके maximum videos जिसे देखकर, समझकर और follow करके आप आसानी से अपना वजन कम कर सकते हैं लेकिन अगर आप बिना time waste किये, किसी expert यानी मेरे supervision में जल्द से जल्द अपना weight loss करना चाहते हैं तो आपको opt करना चाहिए मेरा online weight loss program जो की एक weight program है तो बाई friends, take care